आज जेल में जन में कहाना वासु देव के यतन करे सिरी नारायन का बजन करे सिरी नारायन का बजन करे देव की बड़ी प्रिशान होती है कि कहते हैं कि है प्रानात इस मेरे आठ्वे बच्चे को हर हालत में बचाना है देव की सोच रही है और वासु देव से कह रही है वासु देवे कुछ जतन बढ़ाओ इस बालक की जान बचाओ इस बालक की जान बचाओ वासु देवे जी अब क्या करे तिरी नारायन का बजन करे तिरी नारायन का बजन करे कंच का पहरा सकत जेल मैं कंच का पहरा सकत जेल मैं वासु देवे कह हुया फेल मैं बता देवे की अब क्या करे तिरी नारायन का बजन करे आजी फिरी हरी की माया हर दर बारी सोता पाया हर दर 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 के वो पाय धै सिरी नारायन का बजन करे नारायन का बजन करे नारायन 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 दस पंद्रे पहले दस पंद्रे मिनट पहले बच्चे का जनम हुआ किर्षण जी के मुहु में मा की दुद्धी है एकदम देव की ने जब देगा हाल तो हरसाने लगी और क्या बताया देख देव की घण हरसाई बालक से दुद्धी खुटवाई मट्कट नाटक खूब करे तिरी ना लायन का बजन करे नारायन, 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 नारायन बालक सोपा छाज में धरके वासु देव चाला अंस से डरके अपना देव कीपी कर करे जिरि नारायन का भजन करे वासु देव यमना में पड़ गया नाक कलक के पानी अड़ गया नाक कलक के पानी अड़ गया कहना निच्चे पैर करे तिरि नारायन का भजन करे उस कहना की सारी महिमा थी मारने वाला कोई नहीं था जब वासु देव के नाक कलक पानी आया तो किर्शन जी ने पैर लटका दिया और गंगा जो है चरन छुकर के नीचे चली गई और आगे क्या हुआ पासु देव को अब कुछ दरना पालक मेरा कश्ट हरे तिरि नारायन का भजन करे प्रेमी भटो वासु देव को एक आकास वानी होती है कहती है कि हे पिता जी आपको दरने की कोई बात नहीं मैं श्रम आपका सेवक हूँ आपका भच्चा हूँ आप मत गरो वासु देव ने यम्ला में छंगाल लगाई और छंगाल लगार के बहार हो गया आगे क्या हुआ पिता मेरे मत ना घब राओ मुझे पुचा कर वापस जाओ पिता मेरे मत ना घब राओ मुझे पुचा कर वापस जाओ मुझे पुचा कर मापस जाओ निशिर पाल का सुस्ने छंद जरे सिरी नारायन का भजन करे तुरी नारायन का भजन करे पलकिस्ण भगवान की साजेगर बार की